डियर स्टूडेंट्स एवरीवन, आइए देखते हैं यहाँ क्या माहौल है। देखिए भाई, सभी के सभी, ये कौन है भाई? ये है भाई सोडियम एलिमेंट का एग्जाम्पल है, ये है एकलव्य, ही is Eklavya, Eklavya मान लेते हैं इसको। और ये तो आप जानते ही हो, है ना, दिशा मैडम। और यहाँ पे ये न्यूक्लियस है हमारा, पॉजिटिव चार्ज, ये पूरा न्यूक्लियस है और ये पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। और ये हमारा एक इलेक्ट्रॉन है, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन, आप सभी जानते ही हो, ठीक है। और बीच में, हाँ जी, बीच में कौन कौन है आप समझ ही रहे हो, ठीक है ना। तो बीच में हमारे पास मल्टीपल इलेक्ट्रॉन्स हैं, मल्टीपल इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है ना। तो बेसिकली ये जो एकलव्य है और ये जो दिशा मैम है, इनके बीच में जो इश्क है, जो मोहब्बत है, इनकी मोहब्बत के बीच में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। तो ये जो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, आप सभी समझ रहे हो, इन दोनों, इनके सबके बीच में क्या होगा, रिपल्शन तो होगा ही होगा। तो यहाँ पे जो अट्रैक्टिव फोर्स इनके बीच में है, ये अट्रैक्टिव फोर्स खुद ही सोचो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी या बढ़ जाएगी? कम हो जाएगी। अगर ये सब नहीं होते तो अट्रैक्टिव फोर्स ज्यादा होती, ठीक है। तो जो overall attractive force Eklavya feel कर रहा है दिशा मैडम के लिए, वो क्या है बताओ भाई, वो क्या है? वो है जेड इफेक्टिव। क्या है डियर स्टूडेंट्स? जेड इफेक्टिव, ठीक है। अब इसको नोट मत करने लग जाना, है ना, ये नोट करने के लिए नहीं है, ये सिर्फ फील लेने के लिए है। ओके एवरीवन। उसके अलावा ये जो बीच वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये जो बीच वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं जिनकी दुश्मनी थी एकलव्य के साथ, और समझ गए आप सभी, यस, ये होता है, क्या बोलते हैं इसको, ये होती है शील्डिंग, ये होती है शील्डिंग। अच्छा, उसके अलावा सोडियम मेटल में तो जैसे अपने पास दो इलेक्ट्रॉन यहाँ होंगे, आठ इलेक्ट्रॉन्स इस शेल के अंदर होंगे और यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन होगा। मान लो हमारे पास एलिमेंट चेंज हो गया, ठीक है ना, मान लो हमारे पास एलिमेंट चेंज हो गया, ठीक है, तो एलिमेंट में ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स हो गए, यानी फिर तो क्या होगा, अगर यहाँ पे एकलव्य के आसपास भी इलेक्ट्रॉन्स हुए, वो भी भैया जेलस फील करेंगे एकलव्य से। एकलव्य का कैसे भैया इतना बढ़िया अट्रैक्शन, प्यार मोहब्बत, वो भी इतनी ब्यूटीफुल गर्ल के साथ, फुल पावर, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी क्या करेंगे, ये भी इसको रिपेल करेंगे, यानी इनर शेल इलेक्ट्रॉन्स के अलावा जो सेम शेल के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनका भी रिपल्शन होता है। ऐसा नहीं है कि उनका रिपल्शन नहीं होगा, उनका भी होता है। Got it. अगली चीज, ये इलेक्ट्रॉन्स जो हैं, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है, ध्यान रखिए, ये जो मैडम है ये तो यहीं पे है, ठीक है, तो इनका अट्रैक्टिव फोर्स जो होगा, वो इनका अट्रैक्टिव फोर्स जो होगा वो बहुत स्ट्रांग होगा, आप सभी जानते हैं, ठीक है। तो उसका कंट्रीब्यूशन कितना होगा आप सभी जानते हो, हर एक प्रोटॉन का कंट्रीब्यूशन हंड्रेड परसेंट होगा। लेकिन ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये भाई साहब पूरे रीजन के अंदर फैले हुए हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक आप इमेजिन कर सकते हो। वैसे तो खैर ऑर्बिटल्स की बात है सारी की सारी, तो ये फैले हुए हैं, यानी ये जो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से रिपल्शन होता है तो उसका कंट्रीब्यूशन, हर इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन हंड्रेड परसेंट से कम होता है। यानी ऐसा नहीं है कि उतना ही जितना अट्रैक्शन हुआ उतना ही रिपल्शन हो गया। अगर ऐसा होता तो ओवरऑल अट्रैक्टिव फोर्स बहुत ही कम हो जाती, लेकिन ऐसा है क्या?
एकलव्य और दिशा मैडम में? क्या लगता है तुम्हें? नहीं है ना? फुल अट्रैक्शन है ना, फुल पावर? हाँ क्या बात है, हैं? मन मन मुस्कुरा रहे हो तुम, क्या बात है, फुल पावर, फुल एंजॉय, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो यार देखो वही है ना, पढ़ाई में थोड़ा थोड़ा मतलब अगर अपन साथ साथ मस्ती करते हैं तो चीज़ें हमेशा के लिए हमारे दिमाग में बस जाती है। आज के सेशन के बाद I think आपको जेड इफेक्टिव में कभी भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए, आपको पता लग जाना चाहिए कि भाई शील्डिंग इफेक्ट क्या है, ठीक है, और ये जो शील्डिंग कांस्टेंट है वो किस चीज़ का रिजल्ट है। तो जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं जो यहाँ पे एकलव्य का अट्रैक्शन, एकलव्य का अट्रैक्शन दिशा से कम कर रहे हैं, उनका जो क्यूमुलेटिव इफेक्ट है सबका मिला के ओवरऑल वो क्या होगा, है ना, उसको बोलते हैं शील्डिंग कांस्टेंट। वो क्या होता है? शील्डिंग कांस्टेंट होता है, ठीक है। और वो भी हर एक इलेक्ट्रॉन्स का अलग-अलग होता है, है ना। अलग-अलग क्यों होता है उसका रीजन आप जान ही गए कि भाई यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स कम स्पेस में फैले हुए रहते हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ज्यादा स्पेस में फैले हुए हैं, ज्यादा डिफ्यूज्ड है। इलेक्ट्रॉन जितने ज्यादा डिफ्यूज्ड होंगे उनका फोर्स ऑफ रिपल्शन उतना ही क्या हो जाएगा, वीक हो जाएगा। बात समझ में आई क्या? होपिंग that आपको परफेक्टली फील इसकी जरूर आई होगी।